Hello kids, how are you? I hope you all are fine. उस दिन हमने क्या सीखा था? हमने even numbers को 5 से multiply करना सीखा था. और आज हम किसकी magic trick सीखेंगे? odd numbers की. ठीक है? आप यहाँ पर हमारे पास odd number है. और कितना बड़ा number है हमारे पास? इसे हमें 5 से multiply करना है. तो हम कैसे करेंगे? हम इसको 2 से divide करेंगे. 4 को हमने 2 से divide किया क्या आया? 2, 6 को किया, 3, 2 को किया, 1. अब 5 को करेंगे तो decimal आएगा. क्या आया? 2.5. अब यह तो गड़बर हो गई. तो इसका answer अगर हमें चाहिए, तो हम यह decimal हटा देंगे. तो हमारे पास इसका answer आजाएगा. 4,625 multiplied by 5 is equal to 23,125. तो हमारी magic trick क्या है? रिमूव डैसिमल. और एक बास बताओं बच्चों, सब आपको magic trick तो बता देंगे, लेकिन उसमें जो loophole है, वो कोई नहीं बताएगा. वो सिर्फ मैं आपको बता रहेगा. अब इसकी भी loophole सुल दो. इसकी loophole यह है, कि सारे number even हो, बस last का number odd हो. जब सारी digits even है, and last digit odd है, तभी यह वाली magic trick यूज होगी. डैसिमल हटानी की. तेखो, 35 into 5 अगर हम करें गई, तो वो सही अगसर नहीं आएगा. उसकी magic trick में आपको next time समझाओंगी. अभी हम इसी की magic trick करणेगे. अब हमें 65 को 5 से multiply करना है, तो हम इसको 2 से divide करेंगे, 6 को हमने 2 से divide किया 3, 5 को किया 25, तो 2.5 तो 25 नहीं तो क्या अगर आजेगा, 325, और दिख लेते हैं, 483 को हम multiply करते हैं, 5 से, 2 से divide करेंगे, 4 को 2 से divide किया, 2, 8 को किया, 4 और 3 को किया, 1.5 तो हम 50 लिखेंगे, 1.5 में लिखेंगे, तो हमार पास क्या आगया, 2450, ओके, तो अब कुछ questions, answers दे देते हैं, कुछ questions दे दे देते हैं, आपको, homework, 647 into 5 क्या आता है, आपने आपको बताएंगे, 829 into 5 क्या आता है, यह आप मैं को बताएंगे, ओके, और यह जब आप इसकी लूपोल को जरूर ध्यान रखें, और नमबर्स, और नमबर्स तुमें, लास्ट डिजिट से फॉर्ड होनी चाहिए, और तब इवन होने चाहिए, तब यह वाली ट्रिक यूज होगी, और इससे पहली ट्रिक जो मैंने आपको बताएंगे, उसमें सारा नमबर इवन होने चाहिए, ओके, नेक्स टाइम मैं आपको दूसरी ट्रिक संझाओंगे, औ और आपको कैसी लगी है मैजिक ट्रिक? यह मुझे ज़रूर बताएंगा, ओके, बाई, टेक क्यार